सामने वीडियो में आप देख रहे हैं मेरी मम्मी है 78 यर ओल्ड मम्मी क्या कर रही है मम्मी लगा रही है अपनी आँखों में शहध ये शहध वो वाला है हमारी सुसाइटी में मधु मक्यों ने छट्ता लगाया था चत्ता बनाये था तो जब चत्ता तोड़ने वाले आये थे तो उनसे हमने शहद ले लिया था तो ये शहद काफी पुराना भी है और काफी टाइम हो गया शहद को तो असली सहद है ये मार्किट का शहद नहीं है तो यही शहद मम्मी भी लगाती हैं मैं भी लगाती हूं और जो मेरी बेटियां हैं वो भी शहद आँखों में लगाती हैं तो सभी को देखे लोग कहते हैं कि शहद से क्या फर्क पड़ता है आँखों में लगाने से मैंने पहली वीडियो डाली थी जिसमें की बताया था कि हम लोग आँखों में शहद डालते हैं तो उन्होंने बोला व कुछ जानते हैं यूटूब में कितना काम करना पड़ता है सारा आंखो का ही काम है और मेरी बेटी जो जौब करती है एच आर है तो एक यह लगा लिजे कम से कम 10 घंटे लैप्टॉप के आगे को जैसे आपको अच्छी तरह हात धोलेने हैं और उसके बाद काजल की तरह लगाना है तो इसके बाद काजल की तरह लगाना है तो बार लगाया खूब आशू निकले तो जब फर्स्ट बार आप लगाओगे तो थोड़ा सा लगेगा पर डरना मत जैसे ही आशू निकल जाएंगे काफे सारे आशू निकलते हैं उसके बाद आपको आखों में ठंडक भी महसूस होगी और हलका पन भी महसूस होगा तो मम्मी क लगता है और शहद लगाते ही आँके ऐसे लगता है कि जैसे की सामने बिल्कुल नजारा सा जैसे साफ दिखने लगया खुल गया नजारा तो इससे शहद के इतने बेनिफिट हैं क्योंकि मैंने एक बहुत पहले निरोगधाम पत्रिका आती थी आज से 15-20 साल पहले की बात था तो उन्होंने बोला था कि अगर आप शहद आँखों में डालते हैं तो किसी को अगर जाला जैसे आँखों में बनने लग जाता है ना तो जाला अगर बनने लग गया है ना तो शहद में इतनी ताकत है कि वह जाले को भी काट देता है अगर आप रेगुलर लगाते हैं 15-20 साल हो गए मुझे निरोधाम में वो लेक पड़े हुए तो तब से ही हम रेगुलर लगाते हैं और जब भी हमें कोई प्योर शहद मिलता है हम वही आँखों में लगाते हैं मार्किट वाला शहद तो थोड़ा सा मुझे लगता है मिलावत ना हो तो मैं नहीं लगाती तो अगर आपको भी प्योर शहद मिले तो आप भी आँखों में लगा कर देख सकते हैं और अपना एक्सपिरियंस शेर कीजीगा